सो हाई गाईज मैं हूं मेगराज और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके वोटसेव की जो चैट स्क्रीई है वोटसेव का डेटा है अगर वो आपका डिलीट हो गया है खत्म हो गया है उसका बेकप नहीं था तो आप अगर उसे एक्सपोर्ट करना चुआते हैं रीकवर करना चुआते हैं तो किस प्रकरव लाएंगे आज की वीडियो काफी जादा अगर आप इस वीडियो को डाटा आपका हो सकता है अगर आप उस डेटा को रीकवर करना चाहते हैं वापिस लाना चाहते हैं तो यह वीडियो को अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आए अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक जरू करें ऐसे ही इन्फरमेटिव वीडियो के लिए इस वीडियो को लाइक जरू करें और चैनल सब्सक्राइब जरू करें तो यह आज की इस देखने के लिए दोस्तों वोटसेब की जो चेट इस्क्री है वो डिलेट हो गई है वैसे तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सेम टोपिक के ऊपर अपने एक ओफिशिली तरीका काफी शांदर तरीका आपको पहले पिछले वीडियो में बदा रखाए आप हमारे चैनल पर जाएए वहां पर जाकर आप सर्च कर सकते हैं वोटसेब की चेट इस दिश्क्री को किस प्रकार रिकार रिकार क्या जाता है अन्दर आपका जो डिलीटेट डेटा है आप उसे रिकार कर सकते हैं लेकिन अब यह आप वो वीडियो नहीं भी देखना चाहते हैं यह नहीं देख रहे हैं तो प्लीज उन्वीडियो पर जाकर जरूर देखिए क्योंकि काफी इनफ्रमेटी वीडियो से उन्हें आपको तो बहुत ज़्यादा नोरिजबल टिप्स मैंने आपको बताएं काफी शांदार टिप्स आपको बताएं जो की काफी ज़्यादा बढ़ी है अगर आप एक बार यूज में लेना चाहें तो उन वीडियो को जरूर देखें तो चलिए अब मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर कि हम वोट्सेब की चेट से को एक्सपोर्ट किस प्रकार करेंगे यह डेटास दिलीट था तो उस डेटास को किसी को सेव किस प्रकार करें इसके दो में तरो सकते हैं किसी सेम टोपिक के ऊपर जो स्टेब मैं आपको बता रहा हूं मोबायल के ओपर बत सबस्क्राइए यहां से अब मोबायल पर चलेंगे और मोबायल पर चलकर मैं आपको बताने वारा हो कि हम किस प्रकार कर सकते हैं यहीत कि हमें अपने प्लिवादी चैट इसके लिए हमें अ Incre humtony स्टिरchaol के अंदर जहां कहीं भी बोर्ट सेप शो हो रहा हूँ बोर्ट सेप जहां कहीं भी आ रहा हूँ बोर्ट सेप पर आपको क्लिक करने ना है बोर्ट सेप पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहां पर कुछ उप्संस आ जाते हैं जिनमें दोस्तों एक ऻρώतों आपको यहां पर देखने पुटे है मिल जाता है सकते हैं ? करने के बाद आपके सामने , कुछ प्रूपि करनें आजाते हैं जिसमें जो क्लिक करनें आपको तैंद्न के लिए आपको अप्स Put एक नरे हैं चेट पर जैसे ही आप क्लिक करतें तो चेट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस टाइप के विंडोज आ जाती है यहां पर आपको स्क्रोल डाउन करना है और नीचे की और हम एक आपको डेखून को मिल जाता है करना चाहिए आपका जितना भी कंटेंट का ऑफ वो डिडिये हो गया है तो आप उसे रिस्टोड कर सकते हैं लेकिन आपकी जो चेट ही अगर वो डिलीट हुई है यहां पर नीचे की और एक आ देखने को मिल रहा है तो उस्तों चेट इस्टी का इस चेट इस्टी में वाले दोस्तों आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं यानि आगर आपके पास किसी भी प्रकार का कंटेंट था डेटास था अगर आप उन सभी चेटिंग्स को किसी अदर एंडूरी स्मार्ट फोन पर किसी अलग अपने ही नंबर पर सेयर करना चाहते हैं तो यहां से उसका सब्सक्राइब को अब सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो ने आपको ने को दोस्तों अब को पताने कि अधर आपकी चेयर डिस्टी को डिलिट हो गई है और आप अपनी डिलिटेड चेयर डिस्टी को एजर रीकवर करना चाहते हैं तो इन इस सब्सक्राइब को फोलो ज़रू करें और काफी शांधार वीडियो कि आपके लिए लाते रहें तो जीओ लाइक सब्सक्राइब करें आप कर दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं कर